साथियों अभी जब मैं यहां आ रहा था तो मेडिया में खबर चल रही थी और यह गम्मीर बात है कॉंग्रेस के एक बड़े सहियोगी दाल महा गड़ बंदन के छुत्रधारों में से एक महा गड़ बंदन के सबसे तगड़े साथी नेशनल कंफरेंस फारुक अब्दला साब उनके बेटे उमार अब्दला साब की पीड़ी प्रावेट कंप्री इस नेशनल कंफरेंस ने बयान दिया है कि काश्मीन में अलग प्रधान मंत्री होना चाहिए आप मुझे बताईए कॉंग्रेस के साथी पार्टी की ये मांग आपको मंजूर है हिंदुस्तान में किसी को भी मंजूर है वो कहते हैं हम गड़ी की सुई पीछे ले जाएंगे और 1953 के पहले की सीची पैदा करेंगे और हिंदुस्तान में दो प्रधान मंत्री होंगे कश्मीर का प्रधान मंत्री अलग होगा मैं ज़रा जानना चाहता हूँ जवाब कॉंग्रेस को देना पड़ेगा मां गड़बंदन के सभी पांटनरों को जवाब देना पड़ेगा इस चुनाव में उनको जवाब देना पड़ेगा क्या कारण है कि उनका साथी दल इस प्रकार की पात बोलने की हिम्मत कर रहा है कुछ दिन पहले उनके एक पार्लामेंट के उमीदवार ने ऐसी ही बत्तमी जी की थी भारत को गाली देने की खुली गोच्छना की थी लेकिन कॉंग्रेस पार्टी और नेशनल कांफरेंस इस विशे में चूप बैटे हैं और दिल्ली में मिडिया भी एक दिन के बाद विशे को भूल गया आज उनके दूसरी हरकत की है उनके उनके कहा है कश्मीर का अलग प्रधान मंत्री होगा मैं इन माह गड़ बंदन के सभी साथियों को पूछना चाहता हूँ पंगार की दिदी बहुत चिलाती है आप जरा जबाब दीजिए ये नेशनल कॉन्फरेंस आपके साथि है क्या ये नेशनल कॉन्फरेंस की दूसरे प्रधान मंत्री की मांग इससे आप सहमत है कि नहीं है देश की जनता को जबाब दीजिए यहाँ पडोस में आंद्र प्रधेश में यूटन बाबू बैटे हैं ये यूटन बाबू अभी दो दिन पहले वो बड़ा स्पेशल गमच्छा लगा करके फारुक अब्दुला के साथ जुलुस निकाल रहे थे तेरा यूटन बाबू बताईए और आंद्र की जनता भी चौक जाएए चेज जाएए ये ये चंद्र बाबू है जिसके बगल में फारुक अब्दुला वोट मांग ले के लिए निकले है और जिनका बेटा कश्मीर में अलग प्रधान मंतरी होने की मांग कर रहा है क्या चंद्र बाबू को वोट मिलना चाहिए क्या मैं पूछना चाहता हूँ सिमान शरत पुबार जी को आप तो कभी देश के रक्षा मंतरी रहे हैं आप कभी माहरास्टर के मुख्य मंतरी रहे हैं आप बताईए क्या आप हिंदुस्तान को सुई को पीछे ले जाने के तयार हैं 1953 के पहले उसी तरह आप कश्मीर में प्रधान मंतरी बनाने के लिए आपके इन साथ ही दलों के रवये से सहमत है क्या साप किजिए मैं स्रिमान S.D. देव गोडाजी से भी पूछना चाहता हूँ देव गोडाजी आप देश के प्रधान मंतरी रह चुके हो आपका बेटा मुख्य मंतरी है आपके परिवार के सारे लोग इस लोग संद्र में वोट की राजनीति का मज़ा ले ले हैं तेरा जबाद दीजिए देव गोडाजी आप पूर्व प्रधान मंतरी हैं आपका साथ ही दल नेशलल कानपरांस तंकिये की छोट परे कहने की हिम्मत करता है कि कश्मिर में अलग प्रधान मंतरी होना चाहिए तेव गोडाजी करना तकी जनता को जबाद दीजिए क्या आप ये प्रधान मंतरी होने की सपने देखने की बात को ऐसे लोगों के साथ चलना चाहते हो या नाता तोड़ने को तयार हो साथियों तेश को बांटने की इसी मानसिक्ता ने भारत का बहुत बड़ा नुक्सान किया मत भुलिये दो तिन दिन पहले ही नेश्टलव कॉन्फरंट के एक नेता आतंग सरप्रतों के लिए पाकिस्तान के लिए जिंदाबाद के नारे लगाए थे इस बयान के बाद कॉंग्रेस के सारे बड़े नेता चुप्पी साथ करके बैठ गए थे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं